Good morning children welcome to Hindi virtual class बच्चों, आज मैं आपको विवाह हिंदी व्याकरण बुक से पाठ दो वर्ण का Abhyas karya करवाऊंगी। बच्चों, कल हमने वर्ण किए थे ना, आशा करती हूँ आप सब बच्चों को समझ आ गए होंगे। सब बच्चे अप, अपनी अपनी रफ नोटबुक निकालो, अपनी हिंदी विवाह व्याकरण बुक निकालिए बच्चों, निकालिए बच्चों, ओके। प्रश्न वन, सोचिए और बताइए मौखिक। बच्चों, आपको ये मौखिक क्वेश्चन बताने हैं, इनके आंसर बताने हैं। क, स्वरों की संख्या कितनी है? बच्चों, स्वरों की संख्या कितनी है? ग्यारह है। स्वरों की संख्या कितनी है? ग्यारह है। स्वर ग्यारह तथा व्यंजनों की संख्या तैतीस है। स्वर ग्यारह है और व्यंजन तैतीस है। ख, व्यंजन किसकी सहायता से बोले जाते हैं? व्यंजन किसकी सहायता से बोले जाते हैं? बच्चों, व्यंजन किसकी सहायता से बोले जाते हैं? उत्तर, व्यंजन स्वरों की सहायता से बोले जाते हैं। व्यंजन स्वरों की सहायता से बोले जाते हैं। ग, व्यंजनों की संख्या कितनी है? ग, व्यंजनों की संख्या कितनी है? उत्तर, व्यंजनों की संख्या तैतीस है। व्यंजनों की संख्या कि, कितनी है बच्चों? तैतीस। व्यंजनों की संख्या तैतीस है। घ घ संयुक्त अक्षर कौन कौन से हैं? क्ष, त्र, ज्ञ, श्र। क्ष, त्र, ज्ञ, श्र। प्रश्न नंबर दो, नीचे दिए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। बच्चों, नीचे ये कुछ प्रश्न दिए हैं, इनके आपको उत्तर देने हैं। क, वर्ण किसे कहते हैं? प्रश्न क, वर्ण किसे कहते हैं? उत्तर, भाषा की सबसे छोटी इकाई जिसे तोड़ा नहीं जा सकता उसे वर्ण कहते हैं। उत्तर, भाषा की सबसे छोटी इकाई जिसे तोड़ा नहीं जा सकता उसे वर्ण कहते हैं। ख, प्रश्न नंबर ख, मात्रा किसे कहते हैं? बच्चों, ख, मात्रा किसे कहते हैं? उत्तर, व्यंजनों के साथ स्वरों के जो चिन्ह होते हैं उन्हें मात्रा कहते हैं। मात्रा किसे कहते हैं बच्चों? व्यंजनों के साथ स्वरों के जो चिन्ह होते हैं उन्हें मात्रा कहते हैं।
प्रश्न नंबर तीन, रूबी ने सारे स्वरों को गलत क्रम में लिख दिया है। वह उन्हें सही क्रम में लगाना चाहती है, उसकी मदद कीजिए। बच्चों, ये जो रूबी है, इसने जो सारे स्वर हैं उनको गलत उसमें लिख दिया है। आप उसकी हेल्प करो सही लिखने में। देखो बच्चों, ये क्या है? अ। क्या है ये? अ, आ, ई ई, उ उ, री, ए ए, ओ, औ। बच्चों, ये यहाँ पर ये देखो व्यंजन कैसे लिखे हैं। ये बच्चों स्वर कैसे लिखते हैं? ठीक से हम स्वर कैसे लिखेंगे बच्चों? अ, आ, ई ई, उ ऊ, री, ए ए, ओ, औ। दोबारा फिर से देखेंगे इसको बच्चों। स्वर है ये। आ आ, ई ई, उ ऊ, री, ए ए, ओ, औ। बच्चों, प्रश्न नंबर चार, दिए गए व्यंजनों को क्रम से पूरा कीजिए। ये देखो बच्चों, यहाँ पे व्यंजन दिए हैं और इन व्यंजनों को आपने लिखना है यहाँ पे। क, ख, ग, घ, अण। क, ख, ग, घ, अण। च, छ, ज, झ, य। च, छ, ज, झ, य। ट, ठ, ड, ढ, अण। ट, ठ, ड, ढ, अण। त, थ, द, ध, न, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, प, फ, भ भ, म। प्रश्न नंबर फाइव, नीचे दिए अधूरे शब्दों को स्वर या व्यंजन जोड़कर पूरा कीजिए। बच्चों, यहाँ पर ये जो शब्द दिए अधूरे शब्द हैं, इसको आपने जोड़कर पूरा करना है। जैसे बच्चों, अ, अनार, मेला, इमली, गणेश, आवाज, गाकर, रेलगाड़ी, सौदागर। अनार, मेला, इमली, गणेश, आवाज, गाकर, रेलगाड़ी, सौदागर। प्रश्न नंबर सिक्स, एक शब्द में उत्तर दीजिए। बच्चों, आपको एक शब्द में उत्तर देना है। प्रश्न क, भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन सी है? बच्चों, भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन सी है? वर्ण। कौन सी है बच्चों? वर्ण। ख, वर्ण कितने प्रकार के होते हैं? ख, वर्ण कितने प्रकार के होते हैं? बच्चों, वर्ण कितने प्रकार के होते हैं? दो। कितने प्रकार के होते हैं बच्चों? वर्ण दो प्रकार के होते हैं, स्वर और व्यंजन। ग, क के पैर में बच्चों हलंत देख रहे हैं, प्लस श के मेल से क्या बनता है? प्रश्न नंबर ग, क प्लस श के मेल से क्या बनता है? क्ष। क्ष। प्रश्न नंबर सेवन, प्रश्न नंबर सेवन, संयुक्त अक्षर से शब्द बनाइए। बच्चों, ज के पैर में हलंत देख रहे, प्लस य प्लस ज्ञ, ज्ञानी। ज प्लस य प्लस ज्ञ, ज्ञानी। बच्चों, इसको दोबारा देखेंगे। ज प्लस य, इससे बनता है ज्ञ, ज्ञ से ज्ञानी, ज्ञानी। त प्लस र त्र, त्रिकोण। श प्लस र श्र, श्रम। क प्लस श क्ष, क्षमा। ज्ञानी, त्रिकोण, श्रम, क्षमा।
प्रश्न नंबर एट, प्रश्न नंबर एट, नीचे कुछ चित्र दिए गए हैं, उन्हें पहचान कर खाली स्थान पर सही व्यंजन लिखिए। बच्चों, यहाँ पर कुछ चित्र दिए गए हैं, ये आप देख रहे हो, कुछ चित्र दिए गए हैं, उन्हें पहचान कर उन चित्रों को आप पहचानिए और खाली स्थान को खाली स्थान पर सही व्यंजन लिखिए। बच्चों, ये क्या है? कबूतर। जबकि यहाँ पे ब नहीं लिखा हुआ है ना, कबूतर, पौधा, हिरन, कुटिया, कछुआ, मछली, खरगोश, घंटा। दोबारा देखेंगे बच्चों इसको। कबूतर, ये क्या है बच्चों? कबूतर, पौधा, हिरन, कुटिया, कछुआ, मछली, खरगोश, घंटा। स्वर और व्यंजन की सहायता से नए नए शब्द बनाएं और कक्षा में बोलिए। बच्चों, स्वर और व्यंजन की सहायता से आप नए नए शब्द बनाइए और कक्षा में बोलिए। भाषा, बात, खाना, चलना। भाषा, बात, खाना, चलना। बच्चों, ये जो शब्द मैम ने बताए हैं आपको, भाषा, बात, खाना, चलना। बच्चों, आप और भी शब्द बना सकते हैं और शब्द बनाने की प्रैक्टिस करना और ये Abhyas karya अपनी नोटबुक में भी करना। और इस बुक में जो ये खाली स्थान है बच्चों, ये जो वर्ड्स आपको वहाँ पे शब्द लिखना है उसको भरिए और अच्छे से इसको लर्न भी करना है और अपनी नोटबुक में भी सुंदर सुंदर लिखना है बच्चों। अभी तक मेरे साथ बने रहने के, बने रहने के लिए आप सभी बच्चों का धन्यवाद।